बढ़काव भाशन देने के मामले में समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान को तीन साल की सजा सुनाई गई है साथी कोट ने 25,000 रुपए का जुर्मान अभी लगाया है दरसल आजम खान को आज ही रामपूर कोट ने IPC की धारा 153A, 505A और 125 लोग प्रतिने दित्व अधिनियम के तहट दोशी करा दिया था सजा के एलान के बाद समाजवादी पार्टी के विधायक आजम खान की विधान सबा सदस्ता जाना अपते हो गई है कोट परिसर के गेट, करेक्टरेट के गेट के साथ-साथ, बाहर सड़क पर भी पुलिस तेना आज है आपको बता दें कि आजम खान के खिलाफ 2019 के लोगसबा चुनाओ के दुराद मिलक कोटवाली इलाके के खाता नगरिया गाओं में जंसबा को संबोधित किया था आरोब है कि उन्होंने पढ़काऊ भाशन दिया था जिससे दो बर्गों में अफरत फैल सकती जिसका वीडियो वाइरल हुआ था वीडियो अब लोकर्ड टीम के प्रभारी अनिल कुमार चौहान की ओर से मामले के रिपोर्ट मिलक कोटवाली में तर्च कराई गी थी फुलिस ने विवेचना करते हुए चार्ड शीट कोट में दाखिल की थी मामले की सुनवाई MP MLA मजिस्ट्रेट ट्रायल निशानतमान की कोट में चल रही थी इस मामले में दोनों पक्ष की बैस 21 अक्टूबर को पूरी हो गई थी दोनों पक्ष की दरिल सुने के बाद कोट ने अगले सुनवाई के लिए 27 अक्टूबर की तारीक मुकर्र की इससे बहले आजम खान ने कोट जाने से पहले कहा था कि फैसले के बाद कुछ कहूंगा आजम खान फिलाल कोट में मौजूद है